हे एवरीवन, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल Kitchen_Nisha पे। तो आज बन रही है आ, मटर के छोले, उसके साथ सेवैयाँ और रोटी, प्लेन रोटी है। तो चलिए रेसिपी को चेक करते हैं। तो सबसे पहले ना मैं मटर के छोले बनाऊंगी प्रेशर कुकर में। तो सबसे पहले ना कुकर में मैंने ऑयल डाला है तोरी का, इसके बाद खड़े लहसुन डाले हैं। तो खड़े लहसुन जब भी कुकर में बनाते हैं ना तो खड़े लहसुन ज़रूर डालें, वो खुद ही मैश हो जाते हैं थोड़ी देर में, इसीलिए मैं हमेशा खड़े लहसुन ही डालती हूँ। और साथ में जीरा, लाल मिर्च डाला है, दो तेज़ पत्ता डाला है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तेल हमारा बहुत ज़्यादा गर्म हो गया है तो जल्दी जल्दी फ्राई हो रही है सारी चीज़ें। तो ये प्याज है और मैंने दो तीन प्याज लिए हैं, उसको अच्छे से कट कर लिया है और इसे भी भून लेंगे साथ ही साथ। और साथ में क्या करेंगे ना, जो टमाटर हमने कट किए थे ना वो टमाटर भी डाल देंगे। ये देखिए मैंने दो टमाटर लिए हैं, उसे अच्छे से कट कर लिया है, बारीक कट नहीं किया है, बस ऐसे ही कट कर, कट कर लिया है जो नॉर्मली हम सब्जी बना, बनाते में देते हैं। तो साथ ही साथ डाल देंगे हल्दी, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च और नमक डाल देंगे। तो नमक आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डालिएगा, ज़्यादा कम तो होता ही रहता है, बट थोड़ा कम ही ठीक रहता है नमक हेल्थ के लिए। तो मैं ज़्यादातर कम ही नमक डालती हूँ, जिसे ज़्यादा खाना होता है तो वो ऊपर से ले सकता है, बट ज़्यादा नहीं डालती। तो इसे अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जो मटर हमने फूलने के लिए रखे थे ना, तो वो पूरे फूल गए हैं। ये देखिए कितना फ्रेश लग रहा है। तो हम अब ये मटर सारे के सारे इसमें डाल देंगे। और मटर को फूलने के बाद ना मैंने दो चार पानी से इसे धो लिया है अच्छे से, और उसके बाद मैंने इसे पकाया है। तो इसे सारे मटर को हम कुकर में डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जितना पानी लगेगा ना उतना ही पानी डालेंगे। पानी का कोई मेज़रमेंट नहीं है, बट हाँ दो कप तो होगा ही, बट मैं मेज़रमेंट करके नहीं डाली हूँ, बस ऐसे ही डाल दी हूँ, क्योंकि मैं रोटी के साथ बना रही हूँ ना, तो छोले वगैरह तो ज़्यादातर ज़्यादातर लोग रोटी के साथ ही खाते हैं, चावल के साथ कम ही खाते हैं। मैं तो रोटी के साथ ही बना रही हूँ। तो ये देखिए मैंने थोड़ा ही पानी रखा है, क्योंकि दो तीन सीटी आएगी ना तो ज़्यादा पानी तो चलेगी नहीं, तो हमारे छोले बनने के लिए इतना पानी ठीक है। तो अब हम कुकर को बंद कर देंगे। ये देखिए कुकर में बॉयल आने वाला है। अब मैं इसे बंद कर दूंगी और दो तीन सीटी आने तक पका लूँगी। जो नमक डाला है ना तो थोड़ा टाइम तो लगेगा, मीडियम हीट पे पकाना है।
और इधर हम क्या करेंगे ना, रोटी बनाने के लिए आटा गूंथ लेंगे। तो आटा मैं गूंथ रही हूँ, जस्ट नॉर्मल रोटी बनाने वाला आटा गूंदा है और इधर रोटी बना ले रही हूँ। तो प्लेन रोटी रहने वाली है, मैं प्लेन ही रोटी ज़्यादातर बनाती हूँ। रात को ना ज़्यादा ऑयली खाने से अब गैस वगैरह बन जाती है, आजकल गर्मी है ना बहुत, इसीलिए तो मैं ज़्यादातर प्लेन ही रोटी बनाती हूँ, सब प्लेन ही पसंद करते हैं। तो अब मैं रोटी को भी एक एक करके सेक लूँगी। ये देखिए मैंने तवे पे चढ़ा दिया है। तो रोटी ना ज़्यादातर मैं गैस पर ही बनाती हूँ, वो इंडक्शन पे ना अच्छे से नहीं पकती है। गैस पर एक ही फ्लेम का हीट रहता है ना तो बहुत अच्छे से पक जाती है। देखिए रोटी कितनी फूली फूली बन रही है, एकदम बॉल के जैसी फूलेगी, बहुत ही अच्छे से फूलती है। मेरी पहली रोटी भी और आखिरी रोटी भी बहुत ही अच्छे तरह से फूलती है। तवा को ना बहुत अच्छे से हीट कर लेना चाहिए, उसके बाद रोटी बनाइएगा ना तो बहुत ज़्यादा अच्छे से फूलती है। मुझे ना निकालने के लिए भी अब <laughs> सोच रही हूँ कैसे निकालूँ, इतना ज़्यादा फूल गया है, किस साइड से पकड़ूँ, फूट जाएगी। और मुझे जो उसका भाप होता है ना वो लग जाता है, तो मैं डर से निकाल भी नहीं रही थी, बट मैंने निकाल लिया। तो मेरा दूसरा रोटी भी ऐसे ही फूल गया, बहुत अच्छी तरह से फूल जाता है। अगर आप आटा को अच्छे से गूँद के गूँदेंगे ना तो बहुत अच्छे तरह से फूलता है। इधर हम कुकर में देख लेते हैं, जो हमारा मटर है ना वो ऑलमोस्ट बहुत अच्छी तरह से पक गया है, बहुत ही सॉफ्ट हो गया है। मैं चेक कर लेती हूँ एक बार, एकदम परफेक्टली कुक्ड हुए हैं। अब हम क्या करेंगे ना, इसमें गरम मसाले या फिर मीट मसाले, आपके पास जो मसाले अवेलेबल हो ना लास्ट में वो आप डाल सकते हैं। तो मैंने गरम मसाला डाला है और मैंने धनिया नहीं डाला है, आप चाहे तो धनिया डालिए, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। मेरे पास धनिया अवेलेबल नहीं था आज तो मैंने नहीं डाला, बट ऐसे भी ना बहुत टेस्टी लग रहा था। अब क्या करेंगे, कढ़ाई चढ़ाएंगे लोहे वाली और कढ़ाई में डालेंगे डेढ़ चम्मच घी। ये गाय का घी है और मैं हमेशा गाय का घी ही यूज़ करती हूँ। और इसमें डालेंगे मोटी वाली सेवई। तो मोटी वाली सेवई आज पतली वाली सेवई जो अवेलेबल नहीं था तो मैंने मोटी वाली बना ली। ये घर में था, ये सब चीज़ हमेशा ही घर में रहता है, मतलब रखना पड़ता है। कभी बच्चे हैं, कभी उसका मन हो गया खाने के लिए, तो मैं हमेशा ही रखती हूँ। तो इसे अच्छे से ना घी में अच्छे से भून लेना है। तो घी में जितने अच्छे से भूनेंगे ना उसका टेस्ट उतना अच्छा आएगा। तो हमारा ना सेवई जो भून गया है, अब हम इसमें दूध डालेंगे। जितनी, जितना दूध इसमें लगेगा ना उतना ही दूध डालेंगे। मैंने मेज़र दूध को नहीं किया है, बट आप देख सकते हैं मैं <laughs> जो करची है ना मैं उसी लेके दे रही हूँ। उसी से मैं आ, मैंने नापा नहीं है, मैं उसी से दो चम्मच, दो कलछुल, तीन कलछुल, चार कलछुल ऐसे करके मैं मेजरमेंट करके नहीं दे रही हूँ। जितना लग रहा है उतना। जो मोटी वाली सेवई है ना तो थोड़ा ज़्यादा ही दूध लगता है।
तो मैं अब इसे धीरे धीरे लो हीट पे पकाना है। अगर हाई हीट करेंगे ना तो हमारी सेवई जो है ना वो जल जाएगी। और लोहे का कढ़ाई ही यूज़ कीजिएगा। इससे क्या होता है जो तले में है ना वो चिपकती नहीं है और बहुत ही अच्छे तरह से कुक होती है। और जो मैंने दूध डाला ना तो दूध भी नहीं फटा। ऑब्वियसली क्या होता है ना, कभी काल ऐसे डायरेक्ट दूध डालने से ना फट जाती है और मेरा कभी नहीं फटता क्योंकि मैं लोहे की कढ़ाई में बनाती हूँ ना तो वो उसमें नहीं फटता है। और हमारा सेवई जो है ना वो ऑलमोस्ट रेडी है, थिक हो गया, आप देख सकते हैं, बहुत ही थिक है। अगर इससे ज़्यादा थिक करेंगे ना तो वो सूख मतलब ठंडे होने के बाद सूख जाएगी और अच्छी नहीं दिखेगी, खाने में भी अच्छी नहीं लगेगी। तो थोड़ा सा दूध रहने रहने देना चाहिए ताकि हमारा सेवई जो है इस तरह दिखे। तो अब लगाएँगे थाली। तो बिटिया के लिए थाली लग रही है तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिएगा, आप सब सपोर्ट कीजिएगा। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में, बाय बाय।